तो गैस आज के दिन यानी 18 अगस्त के दिन बहुत शांदार अपडेट आया है वार्टू को लेकर और अल्या भट का फिल्म आल्फा से लेकर तो बात करेंगे वार्टू के बारे में और साथी साथ बात करेंगे आल्फा फिल्म के बारे में भी और दोस्तो आज के दिन क्रिस 24 को लेकर भी एक न्यूज सामने आया है तो उसका बात करेंगे अगले वीडियो में फिलाल इस वीडियो में बात करेंगे वार 2 के बारे में और अलफा फिल्म के बारे में तो वीडियो को लाज टक जरूर देखना वेल हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मुवी वाला दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आगे ऐसी ही वीडियो देखने के लिए गाईज आप सबको पता है मैंने बताया था मार्च मंथ में ही रितिक रोशन का इंटरी सीन सूट हो चुका है वार 2 के लिए और रितिक रोशन तलवार बाजिक करते नजर आएंगे अपने इंटरी सीन में इसके अलावा कुछ सीन सूट किया है जूनियर एंटियार ने भी हाला कि आपको बता दू जूनियर एंटियार का अभी तक एंटरी सीन सूट नहीं हुआ है और आपको बताना चाहेंगे जूनियर एंटियार का फिल्म में एंटरी होगा शिप पे और junior NTR वाला in öntry scene suit होने वाला है अक्टूबर मन्त में अभी फिलाल junior NTR आज से shooting स्टार्ट करने वाले थे war 2 के लिए हाला कि उनके अंगोटे में चोट लगा जिसके कारण वो अभी shooting नहीं कर पा रहे है war 2 का अभी institute करेंगे उसके बाद next month में उनका फिलम आने वला है देवारा और फिर वो promotion में लग जाएंगे इसके बाद September के बाद October month में entry scene suit करेंगे junior NTR war 2 के लिए इसके अलाबा बात करें update के बारे में तो क्या राजवानी को लेकर update आया है पताना चाहेंगे क्यारा आडवानी ने अपना इंट्री सीन सूट कर दिया है और इंट्री सीन सूट हुआ है मुंबई के एक मॉल में जहां पर कमांडो से फाइट करते नजर आएंगे क्यारा आडवानी और ये सूट चला है चार दिन का तो रितिक रोशन का इंट्री सीन सूट हो चुका है क्यारा आडवानी का इंट्री सीन सूट हो चुका है अब बचे है जूनियर एंटियार और उनका सीन सूट होगा अक्टूबर मन्त में फिलाल आपको मैंने बताया है क्यारा अडवानी का भी एक्षन सीन होने वाला है और जवरजस्ट फाइट करते नजर आएंगे आपको फिल्म में क्यारा अडवानी क्योंकि क्यारा अडवानी ने सीखा है इस फिल्म के लिए माश्यल आठ तो क्यारा अडवनिंग का एंट्री सीन सूट हो चुका है वो भी मुंबई के एक मॉल में इसके अलाबा दोस्तो वार्टू के बाद आने वाला है आल्या भट का फिल्म स्पाई उनिवर्स में और उस फिल्म का नाम होगा आलफा फिल्म का अनॉस्मेंट हो चुका है अनॉस्मेंट वीडियो काफी खतरनाक लेवल का था म्यूजिक कमाल का था अनॉस्मेंट वीडियो का फिल्म 2025 में फ्लोर पे जाएगा और 2026 तक फिल्म रिलीज हो जाएगा बात करें इस फिल्म के अपडेट के बारे में तो आप सभी को बता दू इस फिल्म में रितिक रोशन का भी कैमियो रोल होने वाला है और कैमियो रोल में रितिक रोशन बनेंगे आल्या भट के मेंटॉर जी हाँ दोस्तों आल्या भट के मेंटॉर होंगे इस फिल्म में रितिक रोशन और उनका जबरजस्त कैम्यो रोल रखा गया है तो ये था दोनों फिल्म से अपडेट आप किस फिल्म का वेट कर रहे हो वार टू या फिर आलफा फिल्म लिखका जरूर बताना और नेक्स्ट वीडियो आएगा क्रिस फोर पे तो उसका इंतजार करना वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई